हलो फ्रेंड्स, आपका हमारे चानल पुस्तक पर एक बर फिर स्वागत है विक्रम ने बेताल को अपने बश में किया, उसे कंधे पर लादा और चल पड़ा और हमेशा की तरह शुरू हुई, बेताल के द्वारा सुनाई गई एक और कहानी कहानी थी एक गरीब इंसान की, जिसका नाम था अपूर्व अपूर्व आग की उस दर्या से गुजर रहा था, जिसे गरीबी कहते हैं, भूग कहते हैं, निरादर कहते हैं अपूर्व का एक मित्र था, अविनाश, जो धनवान था अपूर्व अपनी गरीबी से तंग आकर धन्वान बनने के आसान रास्तों की ताक में था अपूर्व की बेटी अंजली और अविनाश का बेटा सक्ते काम दोनों बच्पन से ही एक दूसरे को चाहते थे उनके लिए निर्धन और धन्वान में कोई फर्क न था लेकिन लालची अपूर्व हर हालक में अपने हालाद बदलना चाहता था एक दिन अविनाश अयोध्या यात्रा पर जाने की बात करता है और अपूर्व को कहता है कि वो उसके बेटे सत्यकाम की मदद उसके कर्ज को उतारने में कर दे अविनाश ने अपूर्व से कहा मेरे अयोध्या से लोटने पर दोनों बच्चों की शादिका सोचते हैं अपूर्व अविनाश की दौलत पर नजर टिका लेता है और अविनाश जैसे ही सत्यकाम की जनम पत्रे का ढूने जाता है तो पीछे से अविनाश का भहिखाता छिपा लेता है अपूर्व अविनाश के नकली हस्ताक्षर कर कुछ लोगों के साथ मिलकर उनके नाम का कर्ज अविनाश के भहिखाते में लिख देता है अगले दिन अपूर्व उस भहिखाते को रख देता है और अपने आद्मों को सत्यकाम के हादों कर्ज के पैसे दिलवा देता है सत्यकाम को अपने पिता का कर्ज चुकाते हुए सारा पैसा और मकान देना पड़ जाता है अपूर अपने साथियों के साथ अपने घर पे मिलता है और अपने हिस्थे के बारे में बात करता है जब वो सभी बात कर रहे थे तो अंजली छिपकर सब सुन लेती है अंजली ये सुनकर दुखी होती है तो वो राजा के पास जाती है और राजा को इस बारे में बताती है कि उसके पितानी एक भोले आदमी की लाखों मोहरे लूट ली है राजा उसकी बात सुनकर कहता है कि तुम्हारी फर्याद हम नहीं सुन सकते यदि वो लड़का आकर हमें शिकायत देगा तो मैं मदद करूँगा अंजली राजा को कहती है कि वो लड़का इतना भूला है कि वो मेरे पिता पर इल्जाम नहीं लगाएगा राजा अंजली को वापस भीज देते हैं ये सब राजा का बेटा देख और सुन रहा था राजकुमार अंजली को अपना दिल दे बैटता है वो अपने आदमी को अंजली के पीछे भीजता है अंजली राजा के पास सीधे सत्यकाम के पास आकर सारी बात बताती है तो सत्यकाम कहता है तुम्हारे पिता मेरे पिता के मित्र हैं मैं उनका अपमान नहीं कर सकता और उन्हें दरबार में नहीं खीन सकता अविनाश वहीं दिव्य रूप में प्रकट होकर सब सुन लेता है और अपने सारे लूटे हुए पैसे और मकान की कावज नकली कर्जदारों के घर से उठा लेता है राजा के बेटे का गुप्तचर उसे आकर बताता है कि अंजली सत्यकाम से प्रेम करती है तो राजा का बेटा सत्यकाम को मारने के लिए अपने आदमी को आग्या देता है सत्यकाम का राजकुमार के लोग गला घूट देते हैं और उसे मरा हुआ समझ कर वहां से चले जाते है अविनाश दिव्य रूप में अपूर्व के पास आता है और अपूर्व उसे देखकर हैरान हो जाता है कि वो तो यात्रा पर गया था तो अविनाश उसे कहता है कि वो कल ही वापस लोटा है अभिनाश उससे कहता है कि मैंने सुना कि तुमने कई दिनों में काफी पैसे कमाए है मेरे बेटे सत्यकामने मेरे सारे कर्च चुका दिये है इसलिए मेरा हाथ थोड़ा तंग है क्या तुम मुझे एक लाग महरे उधार दे सकते हो? अभिनाश को मुहरे दे देता है और एक महिने का बयाच चुकाने की बात करता है तो अभिनाश उससे मुहरे लेकर चला जाता है और अगले दिन उसे काली मंदर के पास अपना सारा हिसाब चुक्ता करवाने के लिए बुलवा लेता है अपूरु जब वہां अगले दिन जाता है तो वहां जाकर उसे पता चलता है कि अविनाश मर चुका है और उसने उससे ये सब बदला लेने के लिए किया था क्यूंकि उसने धूके से उसके बेटे को रूटा था अपूर्व वहां से लोट कर अपने साथियों के पास मदद मांगने जाता है तो उसे उसके साथे धक्के मार कर निकाल देते हैं अपूर्व की हालत बहुत खराब हो जाती है राजकुमार एक जादूगर को बुलाता है और अपना रूप जादू से सत्यकाम के जैसा करवाकर अंजली से शादी करने के लिए निकल पड़ता है अविनाश वापस से आकर अपने बेटे सत्यकाम को भूश मिलाता है और उसे अंजली के शादी के स्थान पर जाने को कहता है अपूर्ग भी अंजली के शादी का सुनकर वहां पहुँच जाता है अभिनाश राजा के पास भी जाता है और उसे भी शादी के बारे में बताता है सत्यकाम वहां पहुँच जाता है और जैसे ही सत्यकाम राजकुमार के सामने आता है तभी वहां राजा भी आ जाते हैं और राजकुमार को प्रजा को सताने के अपराद में गिरफतार कर लेते हैं तभी वहां अविनाश दिव्य रूप में प्रकट होता है सत्यकाम और अंजली अविनाश को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं अभिनाश सत्यकाम को बताता है कि सर्यो नदी में पैर फिसलने की कारण उसकी मौथ हो गई थी अभिनाश अपूर्व से कहता है कि यदे उसे धन के जुरुत थी तो वो उसे बताता वो कहता है कि उसने केवल उसे सबग सिखाने के लिए उससे एक लाख मोहरे उधार ली थी और वो एक लाख मोहरे अपूर्व को दे देता है अपूर्व सत्यकाम से कहता है कि इन मोहरों पर उसका कोई अधिकार नहीं है और वो मोहरे दुबारा सत्यकाम को वापस कर देता है इतनी कहानी सुनाकर बेताल राजा विक्रम से प्रश्न पूछता है जिस धन के लिए अपूर्व उमर भर तरस रहा था उस धन को उसने लोटा क्यों दिया जल्दी बता वरना मैं तेरे सर के टुक्ड़े टुक्ड़े कर दूँगा तो राजा विक्रम कहते हैं बेताल जिंदगी की ठोकरों ने अपूर्व की आँखें खोल दी वो समझ गया कि धन के तीनों रूप दुगदाई है जब धन नहीं होता तो उसे कमाने का जंजड़ जब आ जाता है तो उसे सम्हालने का जंजड़ और जब आकर चला जाता है तो इंसान को जीते जी मार डालता है धन का लोग कभी भी इंसान को चैन से नहीं रहने देता वक्त ने उसे सिखा दिया कि इंसान गलत रास्ते पर चलकर कभी भी अपनी किस्मत नहीं बना सकता इस पर बेताल कहता है वाह विक्रम ठीक ने आये दिया तूने लेकिन ये भूल गया कि तू बोलेगा और मैं चला जाओंगा इतना कहकर बेताल फिर से शम्शान की ओर उड़ने लगता है और राजा विक्रम उसके पीछे-पीछे उसे पकड़ने के लिए दोड़ने लगते हैं आपको आज की कहानी कैसे लगी हमें कमिंट सेक्शन में जरूर बताएं और बेताल 25 की 25 और आखरी कहाने सुनने के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब जरूर करें हमारे चानल पर और भी मोटिवेशनल आडियो बुक्स अवेलेबल हैं उन्हीं भी जरूर सुनें थैंक यू